आज मैं बनाने वाली हूँ palak paneer. palak paneer बनाने के लिए मैंने लिया है एक बंडल palak का, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है, 200 ग्राम paneer, दो मीडियम साइज़ का प्याज जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है, तीन मीडियम साइज़ का टमाटर जिसको मैंने प्यूरी बना के रख लिया है, एक चम्मच बेसन लेंगे, एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट है, इसको मैंने अपने घर में बनाया है, आप मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं। खड़ा मसाला मैंने लिया है एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, थोड़ा सा मैंने दूध लिया है दो चम्मच के बराबर, दो से तीन चम्मच मैंने फ्रेश क्रीम लिया है, ये दूध का मलाई है मेरे अपने घर का, आप मार्केट वाला अमूल क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने बटर लिया है एक क्यूब। पाउडर मसाला मैंने लिया आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कश्मीरी रेड चिल्ली, ये मैं कलर के लिए डालती हूँ, एक चम्मच नॉर्मल चिली पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब हम रेसिपी स्टार्ट करेंगे। मैं गैस ऑन कर लूँगी और इस पर पहले हम palak बॉईल करने के लिए डालेंगे। इसमें मैं आधा ग्लास पानी डाल के इसको मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ढक के पकने दूँगी सॉफ्ट होने तक। तब तक मैं इधर paneer भी फ्राई कर लूँगी। तो मैंने गैस जला दिया है, अब पैन डालेंगे, इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, इसको गर्म होने देंगे। अब हम इसमें paneer ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से हमको फ्राई करना है। इसको मैं सेपरेट कर रही हूँ ताकि एक दूसरे में चिपके नहीं। इसको हमको गोल्डन ब्राउन करना है, तो आप पलटते दो मिनट एक मिनट बाद दोनों साइड से हम लोगों को ऐसे पका लेना है। paneer दोनों साइड से पक गया है। अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हम palak को चेक करेंगे। palak सॉफ्ट हो गया है, एक बार हम इसको चला के चेक कर लेते हैं। सॉफ्ट हो गया, उसको मैंने ठंडा पानी में डाल लिया है। अब हम इसका प्यूरी बनाएंगे palak का। एक मिक्सी जार में हम इसको डालेंगे, उसको आप एक बार चला दीजिए, वो प्यूरी हो जाएगा। एक पैन लिया है मैंने, दो से तीन चम्मच तेल डाला है। अब हम इसमें डालेंगे छोटा सा बटर जो मैंने एक क्यूब लिया था उसका आधा मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे खड़ा मसाला जो मैंने लिया था। इसको दस सेकेंड के लिए फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को हमको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है।
उसके बाद ग्रीन चिली डाल देंगे, जो मैंने कट करके रखा हुआ था। वो शायद मैं आप लोगों को दिखाना भूल गई थी, ग्रीन चिली भी ऐड करना है। अब हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इसको एक मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे। एक मिनट हो गया है। अब हम मैं इसमें डालूँगी बेसन। बेसन क्योंकि कच्चा टेस्ट आएगा, इसके लिए इसको आपको दो मिनट के लिए फ्राई करना है लो मीडियम लो मीडियम फ्लेम पे। एक से दो मिनट हो गया है, हम इसको चला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। तीन टमाटर का मैंने प्यूरी बनाया था, उसको मैंने ऐड कर दिया। अब हम इसको अच्छे से चला लेंगे। टमाटर को भी हमको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पे। अब हम इसमें सारे मसाले डाल देंगे जो मैंने आपको दिखाया था। सूखा मसाला, इसको भी हमको पकाना है, अच्छे से भूनना है तेल छूटने तक। मसाला को आप आराम से दो से तीन मिनट तक फ्राई कीजिए। अभी मैं ढक के एक बार भी नहीं पकाई हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट टेस्ट के हिसाब से। नमक डाल दिया है मैंने। अब हम एक बार चला लेते हैं। मसाला अच्छे से पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे palak का प्यूरी, जो मैंने palak का पेस्ट बनाया था। अब हम इसको ऐड कर देंगे इसमें। इसको आपको दो से तीन मिनट तक पकाना है। palak को मैंने ऑलरेडी पका लिया है तो ज़्यादा कुक करने का ज़रूरत नहीं है। बस ये मसाले में मिल जाए, इसलिए दो से तीन मिनट तक हम इसको पकाएंगे। अब मैं इसमें डालूंगी दूध, जो मैंने दो चम्मच दूध रखा हुआ था वो दूध मैंने ऐड कर दिया है। इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी बटर, जो बचा हुआ बटर था उसको मैंने इसमें डाल दिया है। अब एक बार चला लेंगे। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी क्रीम, फ्रेश क्रीम जो मैंने घर वाला रखा हुआ था, ये दो से तीन चम्मच मैं डालूंगी। थोड़ा सा बचा लूँगी मैं लास्ट में गार्निशिंग करने के लिए। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे हम। एक मिनट हो गया, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे paneer क्यूब्स, जो paneer हमने फ्राई करके रखा था, अब हम उसको इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से एक बार चला लेंगे।
इसको एक मिनट के लिए ऐसे ही फ्राई करें। अब हम इसमें डालेंगे आधा ग्लास पानी। पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालिएगा। इसमें मैंने बस, मैं इसमें आधा ग्लास पानी का यूज़ करूँगी। अब हम इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे। दो से तीन मिनट हो गया है, अब हम इसको एक बार चेक करेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा हो गया है। एक बार मिक्स कर लीजिए, ये रेडी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सर्व करने के लिए रेसिपी रेडी है। यहाँ पे मैंने सर्व किया है। इस पर थोड़ा सा ऊपर से जो मैंने क्रीम बचा के रखा हुआ था, उसको डाल।